Welcome to my channel Tips Theatre में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ, यदि आपकी तुलसी का पौधा सूख रहा है, मुरझा रहा है, तो हम उसे हरा भरा कैसे करें। तो सबसे पहले दोस्तों, तुलसी का पौधा यदि आपने जिस भी पॉट में लगाया है उसकी मिट्टी यदि बहुत पुरानी, बहुत लंबे समय से वो पौधा उसी इसमें लगा हुआ है, मिट्टी में लगा है, उसी गमले में दोस्तों, तो आप चाहें तो उसकी मिट्टी का कुछ हिस्सा निकाल लें, क्योंकि कई बार क्या होता है, मिट्टी बहुत ज़्यादा पुरानी होती है तो उसकी उर्वरक क्षमता, उसमें जो पोषक तत्व होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। तो इस गमले से आप देख रहे हैं मैं हल्की हल्की सी गुड़ाई करती जा रही हूँ और करीब करीब 25% मिट्टी मैं इस गमले में से निकाल लूँगी और फिर मैं इसमें बिल्कुल नई मिट्टी डालूँगी, क्योंकि मेरा ये पौधा बहुत समय से लगा हुआ है। तो इस तरह से यदि आप केयर करेंगे तो आपका यदि तुलसी का पौधा बिल्कुल सूख गया है तो भी तुलसी के पौधे में नई जान आ जाएगी, वह फिर से हरा भरा हो जाएगा। तो बस जब भी आप तुलसी के पौधे से इस तरह से मिट्टी निकालें दोस्तों, हल्के हाथों से ही आपको ये काम करना है। ऐसा नहीं कि इसकी रूट्स जो हैं, जड़ हैं, वो डैमेज हो जाएं। तो आप देख रहे हैं मैं भी इस तरह से गमले को गोल घुमा घुमा कर मिट्टी को निकाल रही हूँ। करीब करीब 25% आपको इसकी मिट्टी को निकाल लेना और फिर से हम इसमें नई मिट्टी डालेंगे और वो भी बढ़िया अच्छी पोषक तत्वों वाली, ताकि इसकी जो उर्वरक क्षमता है दोस्तों, इतनी पुरानी मिट्टी होती है तो उर्वरक क्षमता कम हो जाती है। यदि हम एक ही गमले की मिट्टी में बार-बार नए-नए पौधे लगाते हैं दोस्तों, तो उस मिट्टी के पोषक तत्व, उस मिट्टी के जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनमें कमी आ जाती है और फिर हमारे पौधों की ग्रोथ पर इसका बुरा असर पड़ता है। पौधों की ग्रोथ भी अच्छी नहीं होती, यदि होती भी है तो बहुत ही स्लो ग्रोथ होती है। तो बस आप देख सकते हैं गमले के ऊपर की पूरे हिस्से को मैंने मोटे हिस्से को खाली कर दिया है और थोड़ी सी रूट दिखने लगी, इसलिए बस अब मैं मिट्टी नहीं निकालूंगी इसके बाद। तो 25% करीब मैंने इसकी मिट्टी निकाल कर अलग कर लिया है। और अब इसमें जो मैं नई मिट्टी डाल रही हूँ दोस्तों, उसमें मैंने मिलाई है बिल्कुल खाद। कोई भी खाद डालें, इसके लिए तो वैसे Vermicompost, गोबर खाद डाल सकते हैं, परंतु मैंने हमेशा देखा है तुलसी के पौधे के लिए, खासकर ठंड के मौसम के लिए, Sarso Khali सबसे बेस्ट होती है दोस्तों। सरसों की जो खली होती है ना दोस्तों, वो ठंड के मौसम में इसे ठंड से भी बचाती है, तुलसी के पौधों को गर्मी देती है, सर्दी के प्रकोप, प्रकोप जो होता है वह कम होता है तुलसी के पौधे पर। तो ये देखिए मिट्टी निकाल ली है और अब यहाँ पर मैंने ली है Sarso Khali, कहीं भी मिल जाएगी, आप चाहें तो ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। मैंने तो इसे ऑनलाइन ही परचेस किया है, किसी भी गार्डन की शॉप में भी मिल जाएगा, मिल जाएगी। और मैं आपको ऑनलाइन परचेस की लिंक भी शेयर कर दूँगी। तो इस तरह की होती है Sarso Khali. ये देखें, Mustard Cake भी बोलते हैं दोस्तों इसे, Mustard Cake के नाम से भी। तो ये छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लें, या फिर आप चाहें दोस्तों तो इसे खलबत्ते में कूट के पाउडर बना सकते हैं, या फिर कुछ नहीं, इतनी मेहनत नहीं करना है तो Sarso Khali के कुछ टुकड़े को लें, दो दिन तक पानी में भिगा कर रखें, एकदम पानी में सॉफ्ट हो जाती, पाउडर बन जाता है इसका। तो बस उस लिक्विड फर्टिलाइज़र को फिर आप अपने पौधों में दें, दूसरे पौधों में भी दे सकते हैं, खासकर ठंड के मौसम के लिए, क्योंकि इसमें होती है भरपूर मात्रा में नाइट्रोजन और हमारे पौधों को ठंड से बचाती है, इसलिए इस समय विंटर सीजन के लिए तो Sarso Khali सबसे बेस्ट है। तो ये देखिए, तो कुछ Mustard Cake के हिस्से को मैंने रख दिया है। खाद हमें दोस्तों बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, ज़्यादा खाद से भी पौधे ख़राब होते हैं। तो बस ये Sarso Khali का कुछ पाउडर तैयार कर लिया है मैंने। आप चाहें तो आधी चम्मच पाउडर भी डाल सकते हैं डायरेक्ट पौधे पर, मतलब मिट्टी पे, या फिर आप मेरे जैसे इस तरह से पानी में भिगा कर भी डालें। वैसे जब भी किसी खाद को हम लिक्विड फॉर्म में डालते हैं दोस्तों तो उसका हमारे पौधों पर ज़्यादा अच्छा असर पड़ता है। तो बस मैंने भी यहाँ पर एक गिलास के करीब पानी डाल दिया है और दो चम्मच ये जो पाउडर लिया है मैंने, Mustard Cake का पाउडर लिया है, और खूब अच्छी तरह से इसे भिगा दें। आप चाहें तो इसे एक रात ऐसे ही छोड़ दें, बिल्कुल नरम हो जाएगी दोस्तों। उसके बाद अपने घर के सभी पौधों में थोड़ा-थोड़ा सा ये डालें। आप खुद देखेंगे पौधों की ग्रोथ में आपको अंतर महसूस होगा। और जो पौधे हमारे सूख गए, खासकर तुलसी को ठंड के मौसम में बहुत ज़्यादा बचाना पड़ता है, क्योंकि तुलसी का पौधा थोड़ा नाजुक होता है ठंड के मौसम में। आप चाहें तो किसी, अ, कॉटन के दुपट्टे से रात के समय ढांक दें, ताकि ओहरा, कोहरा और ओस जो होता है ना दोस्तों, वो पौधों में लगने ना पाए। तो अब ये जो तुलसी के पौधे की मैंने 25% जो मिट्टी निकाल ली है, इसमें मैं नई मिट्टी डाल रही हूँ और इस नई मिट्टी में मैंने कुछ खाद मिक्स की है दोस्तों। मिट-, केवल मिट्टी ना डालें, मिट्टी में आप डालें थोड़ा सा Cocopeat मिलाएं या Neem Khali मिलाएं, कोई भी खाद मिलाकर ही, अ, मिट्टी तैयार करें तो पौधों की ग्रोथ अच्छी होती है। तो बस नई मिट्टी मैंने डाल दी है और जो Sarso Khali का ये जो पाउडर बना लिया है, लिक्विड बना लिया है, इसे धीरे-धीरे करके हम डालेंगे। मिट्टी अच्छी दबा दबा कर डालें, ऐसा नहीं कि दोस्तों मिट्टी थोड़ी सी अपन हम कम डालें, अच्छी भर भर के मिट्टी डालना है। तो एक लेयर मैंने इसके लिक्विड फर्टिलाइज़र की डाली है, फिर से मैंने मिट्टी डाली है। बस इसी प्रोसेस को करते हुए पूरे गमले को हमें फिल करना है। और ये काम आप बाकी के पौधों में भी कर सकते हैं दोस्तों। यदि आपको लगता है पौधों की ग्रोथ बिल्कुल रुक गई है, अच्छे से फ्लावरिंग फ्रूटिंग नहीं कर रहा है, और या फिर आपको लगता है इसी गमले में हमने कई बार कई पौधे लगा दिए हैं, तो उससे मिट्टी की उर्वरक क्षमता कम हो जाती है और पोषक तत्वों का मिट्टी में होना बहुत ज़रूरी है। वैसे तो काली मिट्टी और चिकनी मिट्टी जो होती है ना दोस्तों, उसकी, उसमें उर्वरक क्षमता उसकी ज़्यादा होती है।
और इस तरह से आप केयर करेंगे ना तो आपकी तुलसी का पौधा वापस हरा भरा हो जाएगा। और तुलसी के पौधे की तो बहुत ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती है दोस्तों। बहुत सी चीज़ों में हम यूज़ करते हैं, दवाइयों में तुलसी की पत्ती का, तुलसी की मंजरी का, तुलसी की जड़ का इस्तेमाल किया जाता है। और ओवर वाटरिंग कभी ना करें दोस्तों, तुलसी के ख़राब होने का कारण है ज़रूरत से ज़्यादा पानी देना। ठंड के मौसम में पाँच से छः दिन में पानी दें, गर्मी के मौसम में तीन दिन में पानी दें। हमें लगता रहे पौधे की जब बिल्कुल सूखी मिट्टी लगे तभी पानी दें, क्योंकि ठंड में जल्दी से तुलसी झुलस जाती है, इस बात का आप ध्यान रखें। और साथ ही साथ कोहरे से बचाएं या तुलसी के गमले को ठंड के मौसम में थोड़ा अंदर रख लें, शेड में रखें। मैंने भी ग्रीन नेट से कवर किया है ताकि डायरेक्ट ओस की बूंदें कोहरा लगने ना पाए और तुलसी का पौधा ख़राब होने ना पाए। समय समय पर कोई भी खाद डालें, पंद्रह दिन में एक बार, महीने में एक बार अगर आप चाहते हैं ऊपर ऊपर की कटिंग करें। इसकी जो मंजरी है ना दोस्तों, समय समय पर ज़रूर काटें। जैसे ही मंजरी आए, अगर मंजरी आ जाती है आप कटिंग नहीं करते हैं तो इसकी ग्रोथ रुक जाती है और नई नई शाखाएं नहीं आने पाती। आप चाहते हैं इसकी बढ़िया अच्छी शाखाएँ तो मंजरी को समय समय पर काटते रहें तो ही ये पौधा बुशी होगा, हरा भरा रहेगा। ये देखें, और बस मंजरी को मिट्टी में स्प्रिंकल कर दें तो नए नए तुलसी के पौधे लग जाते हैं। तो तुलसी के पौधे में दोस्तों जब भी जल चढ़ाएं भगवान का, छोटे लोटे का ही पानी डालें, बड़ा लोटा है तो उस जल को आप दूसरे पौधों में भी डालें। ये ना सोचें कि हम पूरे पूजा का जो जल है सिर्फ तुलसी में डालें, दूसरे पौधे में भी डालें। ये देखिए मैंने भी ये बगिया लगाई है। तो तुलसी का पौधा मंजरी से लग सकता है, तुलसी का पौधा कटिंग से लग सकता है, बहुत आसानी से ये लग जाता है और बहुत ही शुभ होता है इसे लगाना और साथ ही साथ हमारे वातावरण को शुद्ध करता है और बहुत अच्छी तरह से ये लग जाता है। तो ये देखिए मैंने टेरेस पर एक कटिंग से लगाया था दोस्तों, तुलसी के एक ब्रांच को काट के लगा दिया था, जो इतनी अच्छी तरह से फैल गया है, इतना हरा भरा घना हो गया है। तो इस तरह से केयर करें और तुलसी के पौधे को हरा भरा रखें। वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें वीडियो।